दोस्तों, Sarthi parivahan में आपने payment kiya है, फिर भी यहाँ पर payment है वो अनसक्सेसफुल हुआ और फिर भी यहाँ पर आपको दोबारा payment करने को बोल रहा है दोस्तों। तो यहाँ पर आपको पहले चेक कर लेना है कि आपके bank account से payment debit हुआ है या नहीं, ठीक है। अगर आपके bank account से payment debit हो चुका है तो आपको एक प्रोसेस करना है, तो मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले तो यहाँ पर आपको verify payment Status पे क्लिक करना है, अदरवाइज़ आपको यहाँ पर देखो ये वाली स्क्रीन पर चले जाना है। यहाँ पर आपको क्लिक करना है चेक payment Status के ऊपर। तो जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपको पूछा जाएगा आपका application number, date of birth, लेकिन यहाँ पर ई payment में आपको सिलेक्ट करना है verify पे Status के ऊपर क्लिक करना है और उसके बाद यहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर डाल देना है, डेट ऑफ बर्थ डाल देना है और यहाँ पर आपको अपना कैप्चा डाल के verify वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको आपकी payment details शो होगी। यहाँ पर क्या करना है, सिलेक्ट पेड वाला जो रेडियो बटन है उसके ऊपर आपको टिक मार्क कर देना है, उसको उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। तो दोस्तों जैसे यहाँ पर आप क्लिक करोगे तो आपका payment है अगर सच में आपके bank account से debit हुआ है तो यहाँ पर सक्सेसफुल आ जाएगा दोस्तों। अगर debit नहीं हुआ है, कुछ इश्यू है, तो यहाँ पर जो payment है फिर भी फेल होगा और आपको दोबारा फिर से अपना जो payment है वो करना होगा दोस्तों। Payment अगर हुआ है तो यहाँ पर आपको क्लिक here for receipt पे क्लिक करके आप रिसिप्ट ऑनलाइन ही प्रिंट कर सकते हो दोस्तों, क्योंकि ये रिसिप्ट आपको साथ में रखनी होगी। तो दोस्तों ऐसे आप अपना जो payment है वो ऑनलाइन Sarthi parivahan में verify कर सकते हो। Video अच्छा लगा हो तो दोस्तों लाइक करना, शेयर करना। Driving licence related और भी वीडियोस मैंने डिस्क्रिप्शन में बहुत से रखे हुए हैं तो वहाँ पर आप देख सकते हो। और बेल आइकन को क्लिक करना और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Thank you so much for watching.